Hello everyone, very good evening, welcome to online Study Point. Friends, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल साइंस के top 50 most important questions with including old important questions, जो कि RRB NTPC Group D के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आज पार्ट 5 है, इसके पहले के जितने भी पार्ट्स के वीडियोस बन चुके हैं आपको हमारी प्लेलिस्ट पर मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, जितने लोग भी वीडियोस को देखें लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज का पहला प्रश्न दोस्तों, अफीम का वानस्पतिक नाम है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। तो अफीम का जो वानस्पतिक नाम है फ्रेंड्स वो है पेपेवर सोमनीफेरम, उसका वानस्पतिक नाम है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। ये किस कुल का पौधा है? ये पेपरवरेसी कुल का एक प्रमुख पौधा है। अफीम में 12% तक मार्फिन पाई जाती है, जिसको प्रोसेस करके हम हेरोइन नामक मादक द्रव्य यानी ड्रग को तैयार किया जाता है। नेक्स्ट है, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो नाभिक के अलावा कोशिका के दो ऐसे कोशिकांग होते हैं जिनमें डीएनए होता है। एक तो यहाँ पे ऑप्शन पर है, पर दूसरा भी मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। लेकिन यदि हम बात करें दूसरे कोशिकांग की, तो दूसरा है हरित लवक, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक नामक कोशिकांगों में डीएनए पाया जाता है, जो कि एक अनुवांशिक पदार्थ होता है। एक होता है पादप कोशिकाओं में और एक होता है जंतु कोशिकाओं में। यदि हम बात करें डीएनए की, तो डीएनए की खोज फ्रेडरिक मिसर ने की थी तथा डीएनए की डबल हेलिक्स मॉडल की बात करें तो इसकी खोज जेम्स वॉटसन तथा फ्रांसिस क्रिक ने की थी। नेक्स्ट है, साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46, यानी कि 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। हम गुणसूत्रों को अनुवांशिक गुणों का वाहक भी कहते हैं। मानव शरीर कोशिकाओं में से बना होता है। इन कोशिकाओं में गुणसूत्र या क्रोमोसोम्स होते हैं। मानव शरीर जो होता है असंख्य यानी ट्रिलियन कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। उन कोशिकाओं से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनते हैं और पूरे सिस्टम से एक बॉडी बनती है। इन्हीं कोशिकाओं में गुणसूत्र या इंग्लिश में इसे हम क्रोमोजोम्स भी बोलते हैं, तो पाए जाते हैं। एक समान मनुष्य में 46 गुणसूत्र यानी कि 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? यानी कि बहुत सारे जीव जंतु इस पृथ्वी पर पाए जाते हैं और सभी में विभिन्नता का कारण क्या है? तो इसका आंसर है उत्परिवर्तन। यदि हम बात करें वैज्ञानिकों का वह समूह जिसमें प्रकृतिवाद के सिद्धांत को आधुनिक रूप दिया, उसे हम नव डार्विनवादी कहते हैं। आधुनिक नव डार्विनवादियों के अनुसार में साधारण परिवर्तनों के उपरांत नए सजीव बनते हैं।
जिनसे उनमें विभिन्नताएं बढ़ जाती हैं और इन्हीं परिवर्तनों को उत्परिवर्तन कहते हैं। यानी कि साधारण परिवर्तनों के उपरांत अनेक नए जीव बनते हैं और उन जीवों में अनेक प्रकार की डिफरेंसेस पाए जाते हैं, इन्हीं हम परिवर्तनों को उत्परिवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें लिंग गुण सूत्र नहीं होता? इसका सही आंसर है फ्रेंड छिपकली। छिपकली में लिंग गुणसूत्र नहीं होता, उनमें प्रजनन की जो क्षमता है वो नहीं पाई जाती। छिपकली की अनेक प्रजातियों सहित अनेक सरीसृपों में लिंग गुणसूत्र नहीं होता है, क्योंकि जो छिपकली है वो सरीसृपों कुल में आती है। इनमें जो लिंग निर्धारण होता है फ्रेंड्स वो पर्यावरणीय ताप से होता है, यानी कि गर्मी के दिनों में ये पर्यावरण से वातावरण को अपने अनुकूल बनाकर ये अंडे देते हैं। नेक्स्ट है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है? तो पादप कोशिका और जंतु कोशिका में जो भिन्नता होती है फ्रेंड्स वो कोशिका भित्ति की होती है, क्योंकि कोशिका भित्ति पादप कोशिकाओं में पाई जाती है और जंतु कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है। यदि हम बात करें जीवाणु एवं वनस्पति कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली बाहर के बाहर झिल्ली के बाहर निर्जीव पारगम्य तथा मोटी आवरण पाई जाती है, जिसे हम कोशिका भित्ति कहते हैं। ये जो कोशिका भित्ति होती है फ्रेंड्स वो पादप कोशिकाओं पादपों में पाई जाती है, जबकि जंतु कोशिकाओं में सेल झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है। नेक्स्ट है, जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? तो जैव कोशिका का जो पावर हाउस कहलाता है वो माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो श्वसन संबंधी प्राथमिक प्रारंभिक क्रियाएं कोशिका द्रव्य में होती हैं तथा शेष क्रियाएं माइटोकॉन्ड्रिया में होती हैं, क्योंकि अंतिम चरण में ही अधिकांश ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा, जो प्रारंभिक क्रियाएं होती हैं श्वसन की सबसे पहले कोशिका द्रव्य में होती है, देन उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया में होती है और माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी के रूप में ऊर्जा का संचय रहता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो मानव शरीर के लसिका कोशिकाएं यानी लिम्फेटिक सेल्स जो बनते हैं फ्रेंड्स वो हमेशा दीर्घ अस्थि में बनते हैं। यदि हम बात करें लिम्फेटिक सेल्स की तो ये एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं यानी डब्ल्यूबीसी है, जिनका निर्माण लसिका ग्रंथियों यानी लिम्फ लिम्फ ग्लैंड्स में होता है, थाइमस ग्रंथि, थाइमस ग्लैंड्स तथा अस्थि मज्जा या बोन मैरो में किया जाता है। तो फ्रेंड जो लिम्फ लिम्फ सेल्स होते हैं वो एक प्रकार के डब्ल्यूबीसी हैं, जिनका निर्माण कहाँ कहाँ पे होता है? लिम्फ लिम्फ ग्लैंड्स पे होता है, थाइमस ग्रंथि पे होता है तथा अस्थि मज्जा में होता है यानी कि बोन मैरो में होता है। नेक्स्ट है, वर्तमान अनुवांशिक विज्ञान का जनक कौन है? तो वर्तमान अनुवांशिक विज्ञान का जनक ग्रेट जॉन मेंडल है।
अनुवांशिक की खोज ग्रेगर जॉन मेंडल ने की थी, इसीलिए इन्हें अनुवांशिक विज्ञान का जनक भी मेंडल को ही कहा जाता है। नेक्स्ट है, मेंडल के अनुवांशिकता का सिद्धांत किस सिद्धांत पर आधारित है? तो मेंडल का जो अनुवांशिकता का सिद्धांत है फ्रेंड्स, वो लैंगिक जनन पर आधारित है। मेंडल के अनुवांशिकता का सिद्धांत लैंगिक जनन पर आधारित है, इसीलिए हम हमेशा मेंडल को अनुवांशिकता का जनक कहते हैं, फादर ऑफ जेनेटिक्स कहते हैं। नेक्स्ट है, जीनोम चित्रण का निम्न में से किससे संबंध है? तो जीनोम चित्रण का जो संबंध होता है फ्रेंड्स, वो जीन्स के चित्रण से होता है। यदि हम बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो जीनोम चित्रण का जो संबंध है जीन्स के चित्रण से होता है। किसी भी जीव के डीएनए में विद्यमान समस्त जनों का अनुक्रम जीनोम कहलाता है। फ्रेंड्स, इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगी, आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं और आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जीनोम के सभी गुणसूत्रों का संरचनात्मक एवं प्रक्रियात्मक संगठन जीनोम चित्रण कहलाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीव नहीं है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से एक जो होता है वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीव नहीं है। तो इसका आंसर है माइकोराइजा। माइकोराइजा के बारे में बात करें, माइकोराइजा कवक और पौधों की जड़ों के बीच का एक संबंध होता है। यह संबंध लगभग 95% पौधों में पाया जाता है। माइकोराइजा मिट्टी से पौधों के विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व जैसे फास्फोरस, नाइट्रोजन और पोषक तत्वों को ग्रहण करने में मदद करता है और फसलों की पैदावार बढ़ाने में भी अहम भूमिका निभाता है। यह एक प्रकार का जीवाणु या बैक्टीरिया है जो क्या करता है, जो पौधों की जड़ों के में एक संबंध होता है और कवक जो होते हैं और पौधों की जड़ें जो होती हैं उनके बीच एक प्रकार का संबंध होता है। ये 95% पौधों पे पाया जाता है। यहाँ पर हमने क्वेश्चंस के साथ साथ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट है, एक वयस्क मानव शरीर में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो एक वयस्क मानव शरीर में जो जल का प्रतिशत होता है वो 65% होता है। हमारे शरीर का अधिकतम भार जल से बना होता है। इसकी मात्रा 60 से 70% तक पाई जाती है। नवजात बच्चे के शरीर में के बाहर का लगभग 95% भाग जल का होता है, यानी कि जो वयस्क होते हैं उनमें 60 टू 70%, लेकिन नवजात बच्चों में यानी कि जो बच्चे छोटे होते हैं उनका शरीर 75% भाग जल से बना होता है। यह प्रकृति का सबसे उत्तम विलायक होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुरता में पाया जाने वाला तत्व है।
तो फ्रेंड्स, मानव शरीर में सबसे अधिक तत्व जो पाया जाता है वो है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला है क्योंकि जो मानव का श्वसन तंत्र रेस्पिरेशन सिस्टम है फ्रेंड्स, उसमें ऑक्सीजन के तहत ही हम आज जीवित हैं क्योंकि ऑक्सीजन हम ग्रहण करते हैं और जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसे हम बाहर करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक, एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा, साथ साथ में हम नाइट्रोजन को भी ग्रहण करते हैं, लेकिन नाइट्रोजन की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता, कोई भी प्रभाव हमारे शरीर पर नहीं पड़ता। नेक्स्ट है, हमारे शरीर का अधिकतम भार बना होता है, तो हमारे शरीर का जो अधिकतम भार वो जल का बना होता है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर का जो भार होता है सिक्सटी से सिक्सटी फाइव परसेंट होता है, जबकि स्त्री के शरीर में उसके भार 55 से 60 परसेंट जल होता है, यानी कि जो मनुष्य है, जो पुरुष है उसमें ज़्यादा होता है, जो महिला है उसमें कम होता है। नेक्स्ट है, दूध का आपेक्षिक घनत्व किससे ज्ञात किया जाता है? तो दूध का जो आपेक्षिक घनत्व होता है वो लैक्टोमीटर से ज्ञात किया जाता है। बिल्कुल, यहाँ पर आप ये भी हमने यहाँ पे लिखा है, जो शुद्ध दूध की जो शुद्धता होती है उसका मापन लैक्टोमीटर की सहायता से ज्ञात किया जाता है। और वीरोटोमीटर दूध व दूध उत्पादों में वसा की मात्रा को नापने का एक उपकरण है, यानी कि लैक्टोमीटर से दूध का आपेक्षिक घनत्व और दूध की शुद्धता का मापन किया जाता है, जबकि वीरोटोमीटर के द्वारा दूध या दूध में बने उत्पादों में वसा की मात्रा को मापा जाता है। नेक्स्ट है, फैदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? तो फैदोमीटर का जो उपयोग किया जाता है फ्रेंड्स, हमेशा समुद्र की गहराई नापने में किया जाता है। जबकि हम बात करें बैरोमीटर की, तो बैरोमीटर के द्वारा वायुमंडलीय दाब, हाइड्रोमीटर की बात करें तो वायुमंडल आर्द्रता, जबकि अल्टीमीटर की बात करें तो समुद्र के तलों से विमान की ऊंचाई को नापते हैं। तो यहाँ पर आप ये भी याद रखिएगा, फै-, फैथोमीटर के साथ साथ फैदोमीटर है, फैदोमीटर के साथ साथ बैरोमीटर, हाइड्रोमीटर और अल्टीमीटर को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, साधारण यंत्र किस व्यक्ति की सहायता करता है? तो साधारण यंत्र जो सहायता करता है वो कम बल का प्रयोग करके जितनी ही मात्रा में काम करने में, यानी कि इसका जो सही आंसर है वो है सेकंड। साधारण यंत्र किसी व्यक्ति द्वारा कम बल का प्रयोग करके उतनी ही मात्रा में काम करने में सहायता करते हैं। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस लेता है तो तराजू की रीडिंग में क्या परिवर्तन होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो है घटेगी, यानी जो रीडिंग होगी घटेगी यदि वो गहरी साँसें लेता है।
क्योंकि ऐसा क्यों होता है? व्यक्ति जब गहरी सांस लेता है, व्यक्ति के गहरी सांस लेने से तराजू की रीडिंग घटेगी। रीडिंग घटने से मतलब है तराजू द्वारा व्यक्ति का वजन कम दर्शाया जाएगा। नेक्स्ट है मशीन जो है, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है? तो वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? ये कार्य करती है अपकेंद्रण पर। जिसकी दिशा अभिकेंद्रीय बल के विपरीत होती है उसे हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं। यानी कि जो अपकेंद्रीय बल होता है वो अंदर की दिशा में कार्य करता है और जो अभिकेंद्रीय बल होता है वो बाहर की दिशा में कार्य करता है। कपड़े साफ करने की मशीन, दूध और मक्खन निकालने की मशीन अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। नेक्स्ट है, प्रक्षालन मशीन की कार्य प्रणाली का सिद्धांत है। तो प्रक्षालन मशीन की कार्य प्रणाली का जो सिद्धांत है फ्रेंड्स वो है अपकेंद्रीकरण। प्रक्षालन मशीन का कार्य सिद्धांत भी वॉशिंग मशीन की ही तरह अपकेंद्रीकरण पर कार्य करता है। इसे केंद्र पर एक बल कार्य करता है जिसे हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा।
सदिश राशि कौन सी नहीं है? तो इसका सही आंसर है आयतन, क्योंकि आयतन में केवल परिमाण को दर्शाता है, दिशा को नहीं दर्शाता, तो वे राशियां अदिश राशियां कहलाती हैं। यहाँ पर मैंने नोट भी किया है, वे राशियां जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा एवं परिमाण की आवश्यकता होती है वे राशियां सदिश राशियां कहलाती हैं। लेकिन जिन राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है उन्हें हम अदिश राशियां कहते हैं। नेक्स्ट है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जा सकती है? तो इसका सही आंसर है द्रव्यमान। यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को हम संवेग कहते हैं। नीचे आप देख भी सकते हैं संवेग इक्वल टू द्रव्यमान इंटू वेग, यानी द्रव्यमान और वेग का गुणनफल संवेग कहलाता है। इसीलिए जब द्रव्यमान को हम प्राप्त करते हैं तो संवेग अनुपाते वेग होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा संरक्षण का आशय है? तो चार ऑप्शन है। फोर्थ इसका सही आंसर, ऊर्जा करना तो सृजन हो सकता है ना ही इसका विनाश, लेकिन इसका विनाश नहीं हो सकता, यह लगातार रूपांतरित होती रहती है। किसी काम को करने के लिए ऐसी विधि या प्रक्रम का पालन करना है कि वह काम पूरा होने में कम ऊर्जा लगे, यानी कि उस काम को करने में ऊर्जा का उपयोग कम हो, उसे ही ऊर्जा संरक्षण कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे आप कार से हर दिन आते जाते हैं तो आपका ऊर्जा जो ऊर्जा जो होती है वो बच जाती है। नेक्स्ट है, हवाओं की ऊर्जा निम्न में से कौन सी ऊर्जा होती है, यानी कि हवाओं में कौन सी ऊर्जा होती है? तो इसका सही आंसर है केवल गतिज ऊर्जा, लेकिन इसका रूपांतरण भी किया जा सकता है, जैसे गतिज ऊर्जा को इसको अन्य रूपों में परिवर्तित किया जा सकता है, जैसे विद्युत या यांत्रिक ऊर्जा।
नेक्स्ट है, वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? तो वायु शक्ति में गतिज ऊर्जा का जो एक रूप होता है वो विद्युत ऊर्जा या यांत्रिक ऊर्जा दोनों में परिवर्तित किया जा सकता है। यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, जैसे बहती हुई वायु से उत्पन्न की गई ऊर्जा को पवन ऊर्जा कहते हैं। पवन ऊर्जा क्या होता है? जो पवन ऊर्जा बनती है वो गतिज ऊर्जा का ही एक रूप है। तो पवन ऊर्जा के उत्पादन के लिए हवादार जगहों पर पवन चक्कियों को लगाया जाता है। इन चक्कियों के माध्यम से जो वायु की गतिज ऊर्जा होती है वो यांत्रिक ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। नेक्स्ट है, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे उस यात्री का सर जो होता है पीछे की ओर झुक जाता है। इसका कारण निम्न में से क्या है? चार ऑप्शन है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड ये, इसका सही आंसर स्थिरता का जड़त्व, यानी कि यहाँ पर न्यूटन का प्रथम नियम लगता है कि जब भी कोई व्यक्ति जिस कार पे या बस या ट्रेन पे बैठा है, जब वो चीज चलती है तो अचानक से जो सर होता है पीछे की ओर झुक जाता है। यात्री का जो ऊपरी हिस्सा होता है वो स्थिरता के जड़त्व के कारण विराम अवस्था में ही बने रहने का प्रयत्न करता है। यात्री के शरीर का ऊपरी हिस्सा पीछे की ओर झुक जाता है, यानी कि जो व्यक्ति का एक शरीर होता है ऊपरी हिस्सा पीछे की ओर झुक जाता है। नेक्स्ट है, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, इसका निम्न में से क्या कारण है? Very very most important question है फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं क्योंकि ये मैंने घर्षण टॉपिक से क्वेश्चंस को लिया है यहाँ पर। तो बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, यानी कि बर्फ जो होती है वो चिकनी होती है, जबकि सड़क जो होती है वो हमेशा ऐसी बनाई जाती है कि उसमें घर्षण हो सके। तो यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिए हैं। सड़क पर चलने पर पैर और सड़क की सतह के मध्य घर्षण अधिक होता है, जिससे हमारा पैर सड़क पर नहीं फिसलता और हम आसानी से चल सकते हैं। लेकिन बर्फ पर ऐसा नहीं होता, बर्फ चिकनी होती है और वहाँ पे जो घर्षण होता है वो बहुत कम होता है, जिससे व्यक्ति फिसल जाता है। नेक्स्ट है, भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है, इसका क्या कारण है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स, एक बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण कम होता है, यानी कि सही आंसर है थ्री, थर्ड इसका सही आंसर है। जब भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक बल से अपेक्षाकृत अधिक बल लगाना पड़ता है, इसका मेन कारण है क्योंकि गाड़ी एक बार यदि चल देती है तो उसमें घर्षण बार-बार अधिक नहीं लगता, कम में भी गाड़ी अच्छे से चल सकती है।
नेक्स्ट है, पृथ्वी का पलायन वेग निम्न में से क्या होता है? तो पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। यानी कि पलायन वेग वह न्यूनतम वेग है जिससे किसी पिंड को ऊपर की ओर फेंके जाने पर वह पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र को पार कर जाता है तथा पृथ्वी पर वापस नहीं आता। यानी कि यदि आप किसी वस्तु को 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड से ऊपर की ओर फेंकते हो तो वह पृथ्वी पर वापस नहीं आएगा। नेक्स्ट है, परमाणु नाभिक के अवयव हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यानी कि परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन व न्यूट्रॉन स्थित होते हैं। परमाणु पदार्थ का वह लघुत्तम भाग है जिससे पदार्थ के सभी गुण विद्यमान रहते हैं। ये रासायनिक अभिक्रिया में भी भाग लेते हैं, परंतु स्वतंत्र अवस्था में ये नहीं रह सकते। परमाणु के केंद्र में एक नाभिक होता है, यानी कि उसमें एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन व न्यूट्रॉन स्थित होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अणु का भाग नहीं है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स फोटान, यानी कि परमाणु के में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन होते हैं, जबकि फोटान नहीं होता। तो फोटान के बारे में जानते हैं। फोटान जिसे हम प्रकाशाणु, प्रकाश या फिर अन्य विद्युत चुंबकीय विकिरण के मूलभूत कण को बोलते हैं। नेक्स्ट है, परमाणु में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो परमाणु में जो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने की थी 1932 में। न्यूट्रॉन एक आवेश रहित मूलभूत कण है जो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन के साथ पाए जाते हैं। इसे एन से दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है, परम्बिकुलम वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? तो इसका सही आंसर है केरल। परम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य केरल के पलक्कड़ जिले में है जो 89 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिविटी निम्न में से किससे नापी जाती है? तो रेडियो एक्टिविटी जो नापी जाती है हमेशा गाइगर काउंटर से नापी जाती है। गाइगर मुलर काउंटर एक ऐसा यंत्र है जो आय, आयनकारी विकिरण की मात्रा को नापता है। यह यंत्र शीशे की एक नली में बंद धातु के पतले सिलेंडर के ढंग का होता है, की तरह होता है।
नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? तो रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किया था वैकुलर ने। अंटोइन हेनरी वैकुलर, जिनका पूरा नाम है, एक फ्रांसीसी भौतिक शास्त्री थे। सर्वप्रथम अठारह में इन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। नेक्स्ट है, स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है। तो जो स्वचालित कलाई घड़ियां होती हैं फ्रेंड्स, यानी हाथ में बांधने वाली जो घड़ियां होती है, उन्हें ऊर्जा हमारे हाथ के विभिन्न संचलाओं संचलन से मिलती है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखें तो स्वचालित कलाई घड़ियों को चलाने के लिए ऊर्जा हेतु उसमें बैटरी की आवश्यकता होती है कि बैटरी।
नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार किया था वैकुलर ने। अंटोइन हेनरी वैकुलर, जिनका पूरा नाम है, एक फ्रांसीसी भौतिक शास्त्री थे। सर्वप्रथम अठारह सौ छियानबे में इन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। नेक्स्ट है, स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है। इसका सही आंसर फ्रेंड्स हमारे हाथ के विभिन्न संचलन से, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखें, स्वचालित घड़ियां जो कलाई घड़ियां यानी हाथ की घड़ियां जो होती हैं उनको चलने के लिए ऊर्जा जो होती हमें बैटरी की आवश्यकता नहीं होती। यह घड़ियां पहनने वाले के हाथ के संचालन से चलने के लिए ऊर्जा प्राप्त करती हैं। यदि दो या तीन दिन ये घड़ियां हाथ में न पहनी जाएं तो यह खुद बंद हो जाएंगी। नेक्स्ट है, ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध कौन सा मूल तत्व होता है? ऑक्सीजन के बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो तत्व होता है वो होता है सिलिकॉन। यदि हम बात करें तो इसकी खोज जो की थी वो अठारह सौ चौरासी में चौरालीस में जे जे वर्जिलियस ने की थी। यह लैटिन भाषा के सिलिकॉन शब्द से बना है। सिलिकॉन चिप्स का प्रयोग प्रयोग यानी कंप्यूटर के सेमीकंडक्टर के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट है, भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो भूपर्पटी में सबसे ज्यादा तत्व पाया जाता है ऑक्सीजन। भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में ऑक्सीजन छियालीस परसेंट आठ प्रतिशत, सिलिकॉन सत्ताईस दशमलव बहत्तर प्रतिशत, एल्यूमिनियम जो होता है एट पॉइंट थ्री परसेंट, आयरन जो होता है फाइव पॉइंट जीरो, कैल्शियम होता है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट तथा कार्बन जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट पाया जाता है। नेक्स्ट है, ग्रीन इकोनॉमी किसके नेतृत्व में है? तो ग्रीन जो इकोनॉमी का नेतृत्व है environment programme, green economy United Nations environment programme के नेतृत्व में है। नेक्स्ट है, पर्यावरण अधिनियम 1986 के अंतर्गत कार्य करते हुए भारत सरकार ने किस प्रदेश में सर्वाधिक पर्यावरण संवेदनशील जगहों की खोज की है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र में सबसे अधिक संवेदनशील जगहों की खोज की गई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रोटोकॉल में से कौन सा एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स नगोया प्रोटोकॉल। इसकी यदि हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो नगोया प्रोटोकॉल एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है, एस एबीएस भी बोल सकते हैं। इसमें जो हस्ताक्षर किए गए थे उनतीस अक्टूबर 2010 में किए गए थे। नेक्स्ट है, क्लार्क वी वेबिन पुरस्कार किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स वन्य जीवों से संबंधित है। इस ये वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए प्रदान करने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। नेक्स्ट है, ओजोन परत के क्षरण में क्लोरोफो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका सही आंसर है रेफ्री रेफ्रिजरेटर।
यानी कि फ्रिज। क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी एक कार्बनिक यौगिक है जो केवल कार्बन, क्लोरोफिन, हाइड्रोजन और फ्लोरीन परमाणुओं से बनता है। ओजोन परत पृथ्वी के विभिन्न, पृथ्वी के वायुमंडल की एक परत है जिसे ओजोन गैस की संघनता अपेक्षाकृत अधिक होती है, यानी कि जो ओजोन लेयर होती है वो हमेशा समताप मंडल पर पाई जाती है। और क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो मुख्य स्रोत है फ्रेंड्स वो है रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सबसे कठोरतम धातु है? यानी कि चार ऑप्शन दिए गए यहाँ पर, तो सब चार ऑप्शन में सबसे कठोर धातु है वो है प्लेटिनम। प्लेटिनम सबसे कठोर धातु है, जबकि हीरे की बात की जाए तो सबसे कठोर अधातु हीरा है। नेक्स्ट है, पाश्चुरीकरण निम्न में से किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर है फ्रेंड दूध के निर्जमीकरण से पाश्चुरीकरण संबंधित है। पाश्चुरीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे किसी तरल किसी तरल या दूध का निर्जमीकरण करके उसके भंडारण क्षमता में सुधार किया जा सकता है। इसकी जो खोज की थी फ्रांसीसी वैज्ञानिक लुइस पाश्चर ने की थी। नेक्स्ट है, जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? तो जल अपघटन में ऊर्जा हमेशा ऊष्मा के रूप में उत्पन्न होती है। जल अपघटन हुए एक प्रक्रिया, जल अपघटन जो है एक प्रकार की प्रतिक्रिया है जिसमें रबड़ के आयन और जल के आयन या अणु परस्पर संयोग करके अम्लीय क्षारीय घोल बनाते हैं। इसे ऊर्जा ऊष्मा के रूप में निकलती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? तो भौतिक परिवर्तन का जो उदाहरण है फ्रेंड्स वो है पानी में चीनी का घुलना। भौतिक प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसमें कारक को हटा देने पर भौतिक प्रक्रिया में भाग लेने वाला पदार्थ पुनः अपनी पुनः अपनी पूर्ववर्ती यानी पुरानी अवस्था में नहीं आ सकता। भौतिक प्रक्रिया स्थायी व उत्क्रमणीय होती है। पानी में चीनी का घुलना एक भौतिक परिवर्तन है क्योंकि वाष्पन द्वारा चीनी को वापस से नहीं बनाया जा सकता। नेक्स्ट है, वर्षा की बूंद गोलाकार आकृति का कारण निम्न में से क्या है? तो इसका सही आंसर है पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के गुण के कारण किसी द्रव्य का स्वतंत्र पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने का प्रयास करता है, अतः वर्षा की जो बूंदें होती हैं वो गोलाकार होती हैं। फ्रेंड्स, कल के वीडियो पे, कल के पार्ट फोर में मैंने आपसे एक क्वेश्चन किया था कि हीरे की चमक का क्या कारण है। मुझे पता है कि बाकी लोगों ने कमेंट किया है, तो इसका आंसर आप चेक करिएगा कि आपने आंसर सही किया है या गलत किया है। तो हीरे की जो चमक का कारण है वो है प्रकाश का आंतरिक परावर्तन। और फ्रेंड्स, आज का सवाल है आपका कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है? चार ऑप्शन है, ऊर्जा का, गति का, ऊष्मा का या द्रव का। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है और आप अपना कल के क्वेश्चन का आंसर एक बार जरूर चेक करें। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो? आप अपना फीडबैक जरूर दें और वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो की जो पीडीएफ है आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगी। Thanks for watching this video.